आपको फॉन में देखिए लाइव आ रहा है इसमें गया? मुटिप्रिकेशन में तब मुटिप्रिकेशन ही आपका इसमें गया? मुटिप्रिकेशन में ने पिछाले हैं इस तरह जानों राभू करेंज में देखिए आई यह आदा आदा है? आदा है आदा है पहुंचे पहाद के फ़रा देर हुआ इसको पले चला तरह को पले राभू जाले टो बाद। जादा है अयुड़ा आदा आदा है कर दो कर दो कर दो DO कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 आज झाल तो आगर दो लोग को च्वाइस दे रहा हूं, उसके में से कौन सा अब लाइए, वो हमें आब बाताई है, उसका अनुबादाई होगा, और फिर उसका अब लोग को च्वाइस दे रहा हूं, कौन सा वाला सुन्ना है, वो आप बताईए, मैं प्रयास करूँगा, आज विश्णु स्वावी प्रभु का प्रवचन था, उन्होंने कहा था, मैं पूरी कोशिस करूँगा पहुचने के लिए, फिर भी अगर नहीं पहुच पाया, तो आपको देख लिजिएगा सेवा, तो इसलिए हाज मैं सब्सिचूट सेवागू, सब्सिचूट बदाब, बारवा खिलारी रहता है, तो आप लोग मुझे दोनों में से कौन सा सुनना है, वो बताईएगा, क्योंगे स्लोक सब्सिचूट सौएं प्रभू रोज मेजते हैं, अरे क्रिस्ट्ट्स्ट् आप डूप पर डी राम आपर अच्छा आप जाप पर अवाद शीडिए आप अपर अपर ऊप अच्छा-चैन अच्छें अच्छा आप अगर संट अच्छाइड अच्छा आप अच्छाइडिर मैं तो पहला श्लोक है कि जो पूरुस नित्य प्रत्री भागवत का आध्रा या चोथाई स्लोक भी पढ़ता है यह हरी नाम महिमा जो गंत है उसका है उसे राज़ सुई है और अस मेग यगों का फल मिलता है जो कोई भी पूरुस पूरुस का अरथ यहाँ पहे सभी जीवात्मा है काहे या इस्तरे पूरुस की बाद नहीं जो कोई भी चीप यह कहना चाहर है जो कोई भी आत्मा जिवात्मा नित्प्रति भागवत का आधा या 24 लोग भी पढ़ता है उसे राज सुई राज सुई और आस में एक यगों का पल में ता है नित्प्रति भागवत का पाट करना भगवान का चिंतन करना तुलसिक को सीचना और गव की सेवा करना या लिकारता चा परण थे क्रिसक पेवान का चिंतन करना सब्सक्रिक घंक करें इसमें अनुबाद है और एक जो भागवत का श्लोक है वो अभी मैं पर रहा हूँ वो आप लोग सुनिए बोलिए उसका श्लोक भी बोल लेते सब लोग फिर हम आते आगे स्वाधर्म निस्ठा सत जन्नम्भी कुमाना प्रिचित्ता मेती प्रिचित्ता मेती तता पर्राम निस्थी माम अभ्यकित्तम भागवतों अथा वाइश्नवं पदम यथाहं विभूधा कलापतिये ये पुरा श्लोक है अब उसका अनुबात पर रहा हूँ कहरे हैं कि जो व्यक्ति अपने वर्नाश्रम धर्म को समुचित्रीती से एक सव जन्मों तक निभाहता है वह व्रह्मा के पद को प्राप्त करने के योग हो जाता है और इससे अधिक योग होने पर वह सिव जी के पास पहुंच सकता है किन्तु जो अनन्य भक्ति वस सीदे भगवान क्रिश्न या विश्नु के शरन में जाता है वह तुरंत वैकुंट लोक में पहुंच जाता है सिव जी तथा अन्य देवता इस संसार के संगहार के बाद ही इन लोग को प्राप्त कर पाते है समझ में आये कि एक बार और पड़ू समझ में आया आप लोग को पीछे आवाद जा रहे है नहीं तो थोड़ा आगे आजाए थोड़ा फेर दयाक करेंगे तो अच्छा है आप लोग तो थोड़े से हैं और ना है तो मैं निवेदन करूं कों साव स्लोक सुनना चाहेंगे यह बागवद जी का स्लोक है ये श्लो भागवजी का चोथा सकंद 24 सद्याय और 29 नंबर का जिनके मोबाइल में है समके है गूगल में यूट्टूब में देख सकते हैं चोथा सकंद 24 सद्याय और 29 तो कौनसा आप लोग सुनना चाहते पहले तो कहा हरी नाम महिमा का वो ये जो भागवजी है वो तो हरी नाम महिमा तो ठीक है आप लोग आई का हरी नाम महिमा कोई तो बड़ा असान है भगवाना के प्रेपा अच्छा है अच्छा है मुझे यह बहुत लग रहा था चली उसको भी और इसको भी बाद में मौका मिला समय तो थोड़ा सा कहेंगे लेकिन भरी नाम महिमा निशित रूप से चैतन महाप्राभू की किरपा है और हम उसको गाएंगे प्रयास करेंगे चैतन महाप्राभू किरपा तुझ कंने milश्वने डी को बाद में आफे यह बहुत लगए करेंगे चैतन महीं, नाम नाम मौने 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 अच्छोनमर्ण ममा नच्छर॥ कित रहता चली समय, तिर भी नीच की अच्छनमर्ण करेंगे ऑम मौने बाद मिलां घुद। तो ये हरी नाम महिमा एक बार और सुन लेते हैं ठिक से जो पुरुस नित्य प्रती भागवत का आधा या 24 लोग भी पढ़ता है उसे राजसुई और असमेगी यग्यों का फल में दिता है नित्य प्रती भागवत का आधा या 24 लोग पढ़ता है ये भागवान की अहेतु की किरपा है चैतन महा प्रभू का हरी नाम महिमा ग्रंत है हरी नाम महिमा क्या है आप लोग एक ग्रंत गोगल स्पे या भुक स्टॉल से खरी दिये हरी नाम महिमा नामा के ग्रंत है जिसमें 10 नाम अपराद के ऊपर पूरी किताब हो और अनेक अनेक नाम के महिमा उसमें लिखते हुए अनेको अनेक, यहाँ पर एक बार नौ दिन की कखा होई थी उस ग्राद के ओपर, इतने दिन की, नौ दिन की, जब यहाँ पर पहली बार, नौ दिन का भागवात हुआ था, पस टियर में, वहाँ पर स्टेज ती उदर, उसका आपको, एक हम लोगों ने चार भी आप, फोटा अच्छे अच्छे, श्लोकों कार्थ है, अनुबादों लिखा हुआ, उसमें पढ़ेंगे, बहुत आनन्द आएगा, बहुत कुछ है उसमें, चार पेज में, तो मैं पीछे है, मैं निवेधन करूंगा, नर्सिंग प्रलाद प्रभु से, और जो कोई भी बुक स्टॉल द और क्षों आएंगे, और कॉंसेंट्रेशन जाता है, क्यूंकि मैं देख के नहीं बोल रहे हूं, आज हमारी पड़ाइन बछे स binnen तो में थाटीम, सबोल पिए के पार सबक में प्रांटों का को हैं में चारे थे कृस्रा, म्दा동мы, हमार। तो के जो प्रोस्य प्रति बहागवाद का आध्या सब्सक्राइब पड़ता उससे तो सबसे पहले यह जान लिजिए कि हरी नाम महिमा ग्रंथ से और इसमें यह ग्रंथ इसलिए भी परम्पमित्र और बहुत हम लोगों के लिए कल्यान का कारण है क्योंकि एक ग्रंथ चैतन महाप्रभू सुन रहे इसक्राश में कौन सुनने वाले है श्री गाउरांग चैतन्य महाप्रभु जो स्वाइम क्रिष्ण है साप्षाथ क्रिष्ण है वो स्रोता है इस ग्राव में क्या है स्रोता है और वक्ता कौन है नौ दिन की कथा किसने किसने सुना था कुछ बोलो मस्चुप चाब बेटो और नहीं तो पीछे बेटो नौ दिन की कथा यहां जब हुईती किसी को ध्यान में है हरिदास ठाकूर और सुनने वाले स्वयम भगवान भक्त कहने वाले है और भगवान सुनने वाले है तो हरिदास ठाकूर कहे रहें चैतनमा ब्रभु से ब्रभु मेरी कोई योग्यता नहीं है हरिदास ठाकूर कौन है हरिदास ठाकूर एक मुशल्मान घर में जन्म लिया हुआ जीव का नाम है क्या मुशल्मान अवन्ते लेकिन उनके हरी नाम में इतनी निस्टा ती इतनी रूची थी कि वह 22 खंटे हरी नाम जबते थे उसके बाद उनको कुछ का में जाते थे अपना दैनी खाना है पानी पीना है या जो कुछ भी है जब तक पूरा जब नहीं होता था तीन लाग तब तक कहीं जाते नहीं थे उनको उनके नाम जब से हटाने के लिए उस जब आने में आज से लगपते 500 साल पहले भी अनेक अनेक उपाई किये गए उनके समझ के दौरा जो मुस्लमान लोग थे उनके घर वाले परोसी संबंदी किये यवन है मुसलमान है और हरी नाम जबता है इसको हटाओ अनेक उप बहुत संदर इस्त्री पतीत है उनको भेजा गया कि भाई तुम जाओ कैसे भी नहीं अभी यह अरी नाम चोड़ रहा है तुम जाओ उसको और उसको कैसे भी वंचित करो हरी नाम से और उगई हरी नात शाकुर के पास और निवेदन किया कि आप मुझे अपना धरम पत्नी बना लिजिए आप मुझे संतुप्याय से भी आप मुझे संतुप्स्त करिए तो भरी दास्ताकूर ने कहां ठीक है अब रहें मेना माला खतम हो जाएगा जब तो मैं आप इचा पूरी करूंगा अब वह एक गंटा दो गंटा तीन गंटा चार गंटा पाच गंटा सजदस के मेक अप करके आए थी सब मेक अप पिगल गया या अंप पिगलता है कि ने कार शे घंटे के बाद पिगल जाते और फिर उतना ब्रो freeze नाम कर रहे हैं। और हरी नाम का जो vibration है जो positivity है जो उसकी शक्ती है अब उसके अंदर transform हो रही है। वो जो करने आईती भूल रही है अब हरी नाम का असर हो रहा है तो चार छे आठ घंटे के बाद जब उन्होंने कहा कि कभी आपका खतम होगा बोले जब खतम होगा तो मैं आप ठीक शपूरी करूँगी आपने जो भी कारण जाये मैं आपका शपूरा करूँगा तो पहले दीन चली गई दूसरे दीन तीसरे दीन कुछ दिनों के बाद भक्त बन गई हरी नाम सुन सुन के क्या हुआ वो परम भक्त बन गई हरी नाम सुन सुन के जब हम शुद्ध भक्तों के मूँ से हरी नाम सुनते है तो हम भक्त बन जाते हैं हम मैंसे बाकी लोग कैसे हर बक्त बन रहे या बने हैं क्या किया कहीं सत्संग में गए आपने हरी नाम सुना हरी कता जोनों जब का मतलब जब और कथा दोनो किर्टन का मतलब कथा और किर्टन दोनो वेद नहीं है अगर नहीं समझे तो कई न कई तकलीब है किर्टन और कथा का जोरा है क्या है जोरा जैसे दो कर्दाल है यह जोरा है ऐसे ही किर्टन कर लो या कथा कर लो एक ही बात है भगवान के नाम का गुनगान किसी भी प्रकार से तो इस प्रकार से वो दो चार दिन में भक्त बन गई और उसके सारे मलिन भी चार घक्तम हो गई परम भक्त बन गई तो यह हरी नाम इतना सकती शाली है तो चैतन महाप्रभू गवरंग महाप्रभू साक्षा जो क्रिष्ण है यही गवर्श से प्रिष्ण से जगनात उन्होंने अपने भक्त का इतना निस्ठा देखके 22 घंटे किरतन करता है उनको संसार में असापित करने के लिए क्या क्या कहा कि आप हरी नाम का महिमा गई आप मुझे हरी नाम का महिम सुना ये मैं आपके मुख से सुनना चाहता हूं हरी दास्था को रोने लगे क्या हो गया रोने लगे कि मैं तो एकदम अधम पूल में जन्मा हुआ आदमी हूं मैं तो अधम पूल में जन्मा हुआ यवन मलेक्स यवन पूल में जन्मा हुआ आदमी हूं मुझे कुछ नही इस प्राकार से जब चेटन महाप्रभू ने बार बार निवेदर क्या कि मैं आपके मुख से सुनना चाहता हूं आपके मुख से सुनना चाहता हूं तो हरिदास ठाकूर ने का ठीक है प्रभू आप जो चाते हूं मैं करूँगा क्या कहए robusta करें मैं मेरी तो कोई योगिता नहीं है मैं तो आपके चरंदूली के बी योग्य नहीं हूं लेकिन आप जब आदेस का नतन नहीं करोगा यहां पर बहुत बड़ी सिक्षा है कि आपकी योगिता हो या नहो teenager अगर आपके कोई बरिस्ट वक्त गुरु आचहर भगवान। जब कह रहे आगया दे रहे तो आपको आगया माननी चाहिए अगर हो कह रहे तो जरूर कुछ ना कुछ जानके कह रहे होंगे कि हमें जब भगवान किसी पर करपा करते हैं तो कैसे उजागर करते आपको पता नहीं उदाउन को बता होता भगवान जाने रहेगी मैं बुलबाऊंगा मैं मेरे भक्त को संसार में अस्तापित करूंगा क्यों कि ये परमपरा अब आगे तक जाएगी का तक जाएगी कलियुक आगे मतलब कलियुक के आखरी जीम तक जाएगी जो एक दम पतित है ठीक है इनोंने तो मुसलमान घर में पैदा हुए अवन कूल में पैदा हुए लेकिन इनका जो कर में हो देखो जो ब्राम्मिन घर में पैदा होने वाले वो तीन लाख नाम नहीं जब सके आज तक आज तक कोई दूसरा नाम नहीं है बड़े बड़े प्राकार पंडित प्राम्म मैं एक से एक रहमन है औनिक प्राकार के प्रामन है मुझे बताईए ना 22 घंटे हरी नाम किसने किया इस का demy एक इस में किसी ने किया क्या क्या कोई कोई मतलब नहीं है पूल का कोई मतलब नहीं है पूल आपको उपर नहीं ले जाता है आपके कर्म उपर ले जाता है क्या उपर ले जाता है आपके कर्म और कौन से कर्म हरी नाम का जब करने वाला कम हरी का सेवा करने वाला कम वह आपको उपर ले जाता है चैतन महाप्रभु क करीब किसको धरीदास्थाकुर को कौनसी चीज लेके गई उनका नाम जब फीन लाग जो रोज करते थे 22 घंटे सोच सकते हम 22 घंटे लौफरी तो कर लेते 22 घंटे भूम तो लेते 22 घंटे चका चक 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 है कि नहीं को भी किन सकते तकेंगे नहीं अरे कल सोलेंगे आज मौका मिलाए गिन लो नीन हो गई तो दूसरे लोग गिनना शुरू कर लेकिन नाम गिनने बैठो माला लिया नहीं तो प्रभु जी मैं समाधी में चला गया था फिर दो तीन माला हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 कोने में उदर दो कोने में कोई कोना माकी नहीं था लेकिन यहां जो खराटे सुना रहे भगवान के भगवान सुन रहे न अंदर भी है न कि खाली वही है वो भगवान सोच रहे कि इसको कि इसका करूं तो क्या करो कि आप लोग सोचिए मैं उसको बिस्तार शर्म आने लग जाएंगे ज्यादा बोलूंगा है है लाज लाज यहां शर्म और लाज है कि बोलूं कि या उस पर थोड़ा गंटा है इंकरिस्टिक है भाई यहां आके भगवान विचारे सब्सक्राइब भगवान दीए कैसे सकते हो अब आके आनके सब्सक्राइब प्राइब आप आऊ हमें देखो आनन्द करो जीवन सुधारो और आप आने के बाद कुणे में जाए जा ले जाते है और अप्ना पेर लंबा कि आप बगवान को नारा चरन देखो अधिया एक निंद को चीतो एक दिन भगवान के पास बैटे और एक बड़ी बात बोलू भगवान के सामने जान बुच के सोणा निंद के मारे अपराद है क्या है जो कि भगवान अगे है अधिया इसे नहीं समझना है दूसरे तरह से समझाता हूँ आपके घर में प्रधान मंत्री आया है कौन आया प्रधान मंत्री आके पूर्शी पे बाइटा है और आप गलास का पानी रखके और सर यस सर यस सर हर बात में सर और जो जगत के नातह मालिक है उनके सामने सो noodle है हम ऐसे बुद्धु लोग है क्या है ऐसे हंट मलीण लोग है अईसे हमारी प्रिया मलीण है आइसा हमारा सब भीचार हमारा वहाल सब जिरो बटा क्या साओ या जिरो समझ गया तो एस सब थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए तो चैतन अप्रभू इसे निश्चावान ऐसे पवरें विस्वांषर में क्या करते हैं प्तासित करते हैं ताकि दुनिया उनको जाने कि ऐसे मेरे भगत होते हैं भले वो कौन सा कूले हो नहीं देखना है नाम का भी एक होता और एक काम का होता है क्या होता है एक नाम का और एक काम का तो नाम का अच्छा है कि काम का हा तो ये बाला पहिचान हमेशा याद रखेगा आज संसार में नामदार बहुत है और अध्यात्मिक संसार में बी तो कामदार चाहिए नामदान नहीं चाहिए यहाँ यही सिक्षा तेरे भगवान चाहिता नमा रभू हज़ा सब रोटोर काप रहे हैं क्या बोल पाँगा मैं तो यवन कूल में हूँ कभी स्कूल गया नहीं हूँ प्रभू क्या बोल पाँगा नाम के सिवा मुझे कुछ आता नहीं बोल क्या पाँगा खेते आप बोलिए मैं सुनने के लिए तैयार हूँ आज आपके मुख से सुनूगा आप जो बोलेंगे मैं सुनूगा और फिर हरी दास्ताकपुर के रहे हैं और भगवान सुन रहे हैं तो यह बुख आप लोगों को मंदिर में मिल जाएंगे नहीं मिलेंगे तो आप लोग मुझे बोल सकते हैं मेरे पास एक रांत है आपको जेरोक्स कराके उसका दे सकता हूँ जेरोक्स कराके लेकिन फ्री में नहीं दोगा जेरोक्स का पैसा लोगा तो आप लोग फिर उसको फ्री में किदर रख देंगे समझ गए क्या तो जब पैसा थोड़ा खर्चेंगे तो थोड़ा पढ़ने का मन होगा है फिर भी मंदिर में डूंडिये जैरोक्स कराने की नौवत ना आए तो कहरे क्या कहरे जो पूरुस नित्प्रती भागवत आधा या चौथाइस लोग भी पढ़ता है उसे राजसुई आप लोगों ने कुछ देखा होगा यहां पर नाला सुपारा में यग होता है चंडी यग पता ने कहांके यग होते रहते हैं उसमें कितने सामगरी और कितना खर्च लगता है लगता है कि नहीं लेकिने जो राजसुई यग है और असमें यग है इसमें इतना खर्चा लगता है कि आज कराना असंभव जैसा है क्या है आज कराना असंभव जैसा है पहले तो हजारों हजार शुद्ध ब्राह्मन नहोते कितने हजारों हजार जिसका आज सर्वहत्रा भावेगए और सब लोग चार महा पाप में से कोई ना कोई पाप करते हैं न शाह, मानसाहार, जुआ, अवेद संबन्ध ये चारों में से कोई ना कोई एकाम में लगे हुए बाबा का जो भूंद है न असली हमरी तो जाता उसमें तो ऐसे बाबा हम लोग बूलाते हैं घर में और कड़ाते रहते हैं उनसे स्वाहा और बात में सब स्वाहा हो जाता है तो कह रहें कि छोटा मोटा यग कराने का तो हम लोग सोच नहीं पाते हैं पात मुस्के से किदर किदर किया को रहे हैं और जब राजसुई और अस्मेग और अनेक अनेक कराना यह तो असंभव है क्यों कितनी सामगरी लगती है जो आज संभवी नहीं कि इसलिए भगवान ने कल्यों टेवल नाम अधारा सुमेड़ सुमेड़ उत्राहिपारा तो कहें कि जो पूरुष नित प्रत्ति भागवत का आधा या चौथाइस लोग पढ़ता है उसे राजसुई और अस्मेग का फल मिलता है अभी सोचिए कि अगर कोई रोज दस लोग बोलता है यहां तो कितने का बात हो रही है आधा और चौथाई का उसको किसका फल मिलता है राजसुई यग और अस्मेग यग हों मतलब सौपचास यग का फल उतने में मिल जाता है अगर कोई रोज भागवत जी का दस लोग पढ़ लिया एक पेज जब खोलेगे न तो कम से कम वीच लोग है और उसका अनुबाद है एक पेज में इसमें गोरभ पुरवारी जोग गिता है गिता बसकी प्राभपात जी का है उस असमें गियागय करना चाहते थे तो क्या करना होगा एक शलोग परकलिया हमें है किया एक शलोक है चले एक शलोग भोलेते इक राजशुई कर लेते और अस्मेग अनेक कर लेते, क्या बोलते, बोलिए, मुकम करो तिवा चालम, पंगु लंगम ते गिरिम, यत्किरपातम हम बन्दे, वर्मानन्द माधवा, एक और बोल लेते, एक और राच्वी करते, एक और अस्मेग करते, बोलिए, क्रिश्नाए वासुदेवा है, हर्ये परमात्मने, प्रतकलेशनासा है, गोविन्दाए नमो नमा, अब ये राच्वी होगे, कितने अस्मेग होगे, क्यूंकि दो श्लोग बोल दे हम लोगे, तो मंगला चर्ण में तो हम लोग, या आप में से बहुत सारे लोग, र रोज दाजवी श्लोग बोल लेते होंगे, और जो नहीं बोलते हैं, उनको रोज बोलना चाहिए, एक पेज खोल के पड़ लिया, या गाल या एक ही बात है, अगर ये भी नहीं होता है, तो किसी से सुन लिया, या कही से सुन लिया, अनिक प्रकार के मोबाल में है, तो भी उतना ही फल मिलने वाले है, तो ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, कि यग का फल मिल जाए, क्या हो जाएगा, यग का फल मिल जाए, या फिर यग कर लिया जाए, ये कोई बहुत उपलब्दी नहीं है, उपलब्दी क्या है, दूसरे वाले में क्या कह रहे है, मैं उसमे दर्म का आज तो कोई कर नहीं रहे कुछ लोग को विस्तार से कभी और जाएंगे आज सिर्फ रेफ्रेंस दे रहा हूं वर्णाश्रम धर्म का समुचित पूरा का पूरा उचित धंग से अगर कोई पालन करता है तो ऐसे सव जनम इतने जनम सव जनम करेगा तो ब्रह्मा का पज मिलने वाला है सिर्फ और उससे भी अगर उचा करेगा तो भक्ति अगर करेंगे भक्ति सर नागत होके प्रेम भाव से तो भगवान का वैकुंट लोग प्राप्त कर लेगे कि सव जनम आदमी का मिलेगा तो करेंगे न वचान धर्म दो मिले आगे सव जनम गारेंटी है को बख अरे भाईया वाद मुश्किल बड़े बड़े क्या बड़े बोले बोले श्लोक जिन को याद है बरे भाग मानुसा कोई ब्रह्मा बन सकता है भगवान को प्राप्त नहीं कर सकते वैकुंड नहीं जागते लेकिन सिर्फ भक्ती करेंगे सरनागत होके ऐसे कंडिशन सित्तान याद रखना चाहिए सरनागती पहली कंडिशन है जैसे चैतन महा प्रभू को हरिदास ठाकुष सरनागत है याप है कहर हम नहीं जानते चैतन महा प्रभू कहर नहीं आप कहिए मैं सुनूंगा तैयार है आप जो बुलवाना चाहते बुलवाए मैं कहूंगा उन्हों नहीं कहा नहीं नहीं मैं मेरी इज़त चले जाएगी आप क्यों कहलवाना चाहते ठीक है प्रभु आपकी आग्या जो होगी मैं करूंगा जान तो नहीं चले जाएगी जूट गलत हो जाएगा उल्टा-पुल्टा हो जाएगा मेरा इज़त लुटने दो लेकिन मैं आपका जो आग्या हो नहीं टालोंगा यहाँ यहाँ जा रहा है हम लोग क्या करते हैं हम लोग पहले एक्स्क्यूज मोट पे रहते कौन से मोट पे पहले से घर से चार पाँच धुने रहते देर से क्यों आया दो ये वाला बोल देगे समझा athlete इसेवा क्यों नहीं कर रहा है तो यह वाला बोल देगे वह कमर में धर्व से प्रवभी कमर तीन दिन से पकड़ा हुआ है गुरुबार को जो पकड़ा है नहीं तक पकड़ा हुआ है और सुद्धी के नीचे भागने के लिए जो दौर लगाएगा रिक्षा चुट बोल यह हमारा पतन हो जाता है क्या हो जाता है ? जो हमारे उन्नति होना तब दौर गर्टी में परित होता है पहलना पहली कि हुआट हो देखो कोई चीज नहीं होता है तो बहुत अच्छी बात है दो हाथ भगवान ने दिया आध長 प्रभबु जी मैंसे नहीं होपाएगा और पिर करने का मैं प्रयासर हुगा ना कहसे कि नहीं आज किसी कारण से नहीं कर पाऊंगा आप चाहिए तो हमें च्छामा कर दीजिए चाहिए तो जो आपको डंड देना है दे दीजिए लेकिन आज के लिए प्लीज एक्सक्यूज हुआ ना भोल सकते हैं कि झूट बोलना ठीक है टूट बोलने का क्या हुआ एकतों कि अगले आदमी का क्रपा से बंचित हो गए दूसरा क्या हुआ आपने सर पे पाप चराया जूट बोलके अपना पतन किया तो इन आदतों से हमें उपर उठना होगा इन आदतों से जो जनम जनम से पड़ा है उसे उपर उठना होगा तो यहां पे कहे रहे ही कि यह राशुय यग और अस्मेग यग ये सब करके भी जरूरी नहीं कि भगवान प्राप्त हो बगवान का प्रेम प्राप्त हो और भगवान का द्राप्त हो यह तो अधियों चोधाशों के बढ़ाबर है और जो आज के लोग करने में सक्षम नहीं है, क्या दशा है इन यगों का, और लोग धना धन यग करते, पंडी जी को भूलाते, छुपी हो जाम है इसे, पंडी जी करता है, एक बस्तु सान्ति करा लो, यग करा लो, अबन करा लो, कितना कर्चा होगा, अचिस्ती सह जार में क गर दूँगा, और अगर अच्छे से कराना चाते, तक उच्छ जब्सली वाला देना चाते भगवान को, ठीकेसर, कज़ोरी, ब्रह्मन को अच्छा दशना दोती, भगवान को अच्छे रेस्मी बस्त, तो ज्यादा से ज्यादा एक लाग जाएगा, अरे नहीं, नहीं, नह बागवान को मर्कीन चड़ा देंगे, बागवान के लिए मर्कीन कमका लाएंगे, आट रुपे मीटर वाला, आपको चलो पंडिती हैं काम करते हैं कि 11,000 मतलों, पांच हजार में कराना है तो कराओ, नहीं तो मैं कोई भी बढ़्जी से करा लूगा, और काम हो जाएगा पू और पूरा एक शहर का पंडाल सजेगा, पूरे शहर के लोग आएंगे, ऐसा नहीं है, हजारों लिटर घी वहाँ पे असली घी, शुद्ध गाय का देशी घाय का घी डाले जाएंगे, अपने आप उसमें से आग चलने वाली है, अपने आपंत रुचात, ऐसे है कोई ब्रा गायों को काटी जाती थी, पूरा ठाल में सजाया जाता था, और ठाल में सजा के रखे जाते थे, रखने के बाद सभी ब्राह्मन मंत्रु चारण करते थे, गाय जिंदी हो जाती थी, क्या हो जाती थी? कटी हुई पूरी गाय पीस-पीस, वो जिवित होती हवन कुंड से बाहर आती थी, समझ गई क्या? उसी, वो मेध यग का दो पीस, एक ब्राह्मन पत्नी जो प्रेगिनेंटी उसको खाने का इच्छा हो, प्रेगिनेंसी में चटर पटर, अटर सटर खाने का बहुत मन होता है, तो खटा मीठा तीका, ऐसे लोग कहते सास्त्रों में में लिखा है, तो उसने भीरे से एक बर्तन में से दो पीस निकाल के मिट्टी में दवा दिया था, कि जब खटम हो जाएगा पाका के खालेगि, और वो डर के मारे निकल नहीं, निकाल नहीं पाई, कि उसके जहाना अन्दा हुआ और एक का लसून हुआ, इसलिए वैस्णव लोग उसको गो मान समझके नहीं कहते हैं, क्या हूआ? एक जगह से प्याज आया, और एक जगह से लसुन आया, ओनियर एंड गाल लिक है न, तो इसलिए हम लोग प्याज लसून नहीं कहते हैं, तो आज ऐसे ब्र और 24 लोग अगर कोई पड़ेंगे रोज नित्यम नित्य प्रति तो उनको यह सब फल मिल जाएगा लेकिन इससे क्या होंगे संसार के कुछ चीज प्राप्त होंगे क्या होंगे यग लोग क्यों करते थे राजा बनने के लिए दूसरे को जीतने के लिए जब सव राजशुय अग्य करते हैं सव तब कोई जाके इंद्र बनता है क्या बनता है शिर्फ इंद्र और वो इंद्र फिर जब उनका पुन्ने खत्थम होता है फिर यहांपे आके सूवर बनता है और चिनने पून्ने मिर्ट लोग के विश्चनती जब कून्ने शिन्ट वाजा जाता है और गटर का आउलेट का कीरा बनते क्या बनते ऐसे इंद्र की सितिति करने वालों करेंगे क्या करेंगे दूसरे वाले श्लोक में कहते हैं भाई सौ जनम तक सौ जनम तक अगर समूचित जो क्या वर्णाश्रम धर्म करेंगे तो ब्रह्मा बन सकते करेंगे लेकिन होगा क्या करेंगे पूरा परिवार लेके ध्यान लगाए हुए आप लोग कहलाश जाके देखेंगे सीवजी का दर्शन होता है क्या होता है सीवजी साख्षा दर्शन देते कैलाश में कैलाश परभच हो है तिबबत में अभी चाइना ने हरपा हुआ है आप वहां परभच के सामने जब परिकर्मा में जाएंगे ना सीवजी का साख्षा दर्शन होता है सिवजी का आई नहीं पारवती जी का दनपती का इतना ही नहीं चुए भी दिखते और विश्णु जी के तो अनेक दर्शन है रोंग्टे खड़े हो जाएंगे जम जाते फ्रीज हो जाते भगवान ने दर्शन दे दिया नंदी तो 10 किलो मिटर 20 किलो मिटर दूर से रचन होते है नंदी के बर्फ का आई लेकिन आपके रोंग्टे और आसु रुकेंगे नहीं दर्शन हो आना भगवान का आप गैदे कीस लिए साक्षा दर्शन जन है वहँआ पर विष्णो झीलाच्ऑ सारीकर के सब पूरे पहार में वर्फ की आक्रिती बनी हुई है आप सिर्फ उसमें रहिए भगवान दर्शन दो भगवान दर्शन दो दन हो जाएगे जीवन दन हो जाएगे तो डेकिया भगवान को मनो काम ना करिए मनोरत करिए कि ऐसे एक मौका दे भगवान कि हम का इलास मान सरोबर जाए परम जो भक्ते भगवान के वैश्चनवा नामियता सम्भू सिव जी का जन करपाली होता और वहीं भगवान विश्चनु आपको लक्षमी जी के साथ दर्शन नहीं सिसनाग के साथ नुए लेटे और अध्बूत दर्शन नहीं सिसनाग को लाई दीन तक खाते नहीं लोग उसी में रहते लोग रो रहे तो रो रहा आननन में आननन के आश्चू बैटे रहते रोना भी आननन नहीं आती है और है आननन नहीं आती है तो इस प्रकार से अजिसक्तिती है प्रकार आप करों नत्याशन रहे हैं अगर आपके पार्फ नहीं है बहुत अगालशन नहीं उसके प्रकार सूज़ाही तरह देखो अब जमें आए एक फोटो पिट्स अब लिए उनको कुछ मतलब नहीं है उनको वाइप सेट बहनना चाहिए या बहनना चाहिए खटिया है खटिया लगाओं समाधी में गई थे क्या समाधी में चले गई थे है अचा ठीर नहीं हम लोग से भूल हो गया समाधी में गई थे क्या कि खटिया है खटिया निले सुनना मुँ धुल बादो भागे कुछ मत बोलो हरे क्रिश्ना हरे क्रिश्ना खटिया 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 और किसी को नीद आना है तो मुथ दो लिजिए ताकि सुनसा को कुछ अपने कल्यान के लिए तो इस प्रकार से कहरे कि यह याग हवर्ण में मत परिये कालियों के वाल ना मेरा तो इस प्रकार से हरी नाम की महिमा है क्या है हरी नाम की महिमा है हम लोगों को यग हवन और अनेख प्रकार के रिच्वल्स जो कर्म प्रकार के जो अनुस्तान हो रहा है अने प्रकार के जो हम लोग तर्म में अपना प्रिया महुमूल समय और बहुत की धन और जीवन समसे प्री बात की दूरलव जीवन जो खराब करें उससे बचने के लिए इस प्रकार की बेवस्ता बनाई जाती है और इस तरह के श्लोग हम लोगों को पढ़ने और सुनने का का जाता है कि क्या कोई भी आधा चौते हैं तो कोई की आधा या चौफार पढ़ता है क्या क्या बहुत से ब memb Vou Alexa शुना-ट्रीन का यहां तो बॉट से नित्यंग भागवत गीता अठारा पुराण बागी जितने भी प्रामानिक उपनिशद है और रामाइन, माभारat जितने प्रामानिक ग्रंत है भागवत से उसका आसे है और विशेस आसे के सबी पुरानों का चैसे उसके जर में जब पानी डाल देते हैं। इतना विशाल पेर में चढ़ के हर डाल हर पने हे जलिते हैं। ग्रीप्व से ये स्रीम्थ भागवत् celebrating ये फूल्य आम भाकुनीति सरीम्थ भाकुन है constel आध्यों कि इसी कि सुछी स् fav 44 pan अधया नहीं कि यह पूरना, कि आलके अधिा किरेते हैं थरुम्स कि पर जूस है जूस तो इसलिए कि नित्व भागवत का पाट करना लेकिन हम लोगों से बहुत सारे लोग जो यहां आते हैं जो यहां आते हैं भरत जी तरहां तो जाई एक भरत बाबु भरत के भरत बाबु सांथ हो जाई आपके नाम पे देश चलता है है ना भरत नाम के राजा पे देश चलता है तांत हो जाई यह तो ना मुझे भी सुनाईएगा बाब में जोर लगा के तो नित्यम भागवत से विया जो कोई भी भागवत का पठन करते रोज उनको समझिये महा धन्य भगवान की किरपा है बहुत सारे आप लोग के घर में भागवत की नहीं है जिनके घर में 200 रुपई का श्रीमाद भागवत नहीं है 250 रुपई उनली इसके दो खंड है 500 रुपई के आप लोग के घर में नहीं है एक लाग का टीवी है LCD या है वेल्लैक्स और उसको दस साल में चेंज करते हैं आप लोग है कि नहीं अलमारी बढ़ी स्टाडियों से और कप्रों जिन्स और जूता नहीं कि नहीं है और प्रावजी ने करते हैं सिर्फ अंडर्ड रुपीस या पे हंगें रुपीस घर में नहीं है क्या है क्या है कि दुर्भाग है न क्योंकि हम कलियों के जीव है और यहां आके भी दुर्भाग में पड़े महा कलियों के जीव बन गया है कि अगर बिजनेंस कर रहा हूं तो यहां से मत लेना जहां आपका जो रिष्टेदार बेच रहा होगा ना वहां से लेना रिष्टेदार के पास से डिस्काउंट में देगा जिनके पास पैसा नहीं तो फ्री लेके जाओ आओ अगर सच में पैसा नहीं है सच में जूट मत बोलना तो फ्री लेके जाओ लेकिन घर में रखो और पैसा है तो खरीद के लेके जाओ और जाज़ा है तो अपने पूरे खांदान में एक एक डालो क्रिआ करो ताकि उप defining सके तो देख सके तो घर में लाल कपड़े में बांद के रख सके तो अच्छे काम उच्छे काम करते रहे हैं अरे क्रिश्ना और प्रवपाद जी का जो भागवतम है श्रीमाद भागवतम वो उसका अठारा ग्रंथ है कितने अठारा वो मिलते पूरा सेट जिसमें बिस्तार से लिखा हुआ इसमें सिर्फ श्लोक है और अनुबाद है उसका तात्पर नहीं है तो बाद हम समझ नहीं पा जब हम धन्यवाद जब हम तात्पर पढ़ते विस्तार सुनते तो समझ में आती अच्छा इसा है क्या तो ऐसे ग्रंच चाहिए प्रवपाद जी के द्वारा या उनके सिश्चों के द्वारा लिखा हुआ उसके कीमत पांच हजार रोपे है कितना सभी भासाओं में इंगल जिसको मुंबाइके भासे में तिलो फिलो वेलते हो नहीं बड़े बड़े उससे बड़े होते हैं उतने बड़े बड़े और आधिया और चोटाइ में हो जाएंगे दस पढ़ लिया तो चालिस हो जाएगे तो रोज करिए और जो चाहिए बगवा से माँगे वक्ति नहीं मांगना है संसार में इतना मांग लिजिए बहुत हो गया अब हम जगनात का एक मंदिर बना देते अपने लिए बहुत हो गया तो जगनात जी पिछारे यहां पड़े तो एक अपना घर भी हो जाएग इतना अच्छे भाव से माण लिजए एक और यह नहीं मांग सकते तो यह मांग लिजे भई भगवन आप कहते हो कि मेरा भक्त जो सरनागत है जो हमें फ्रेम से भचता है जो परम परागत है दासा अनुदास है उसको हम अपना धाम दे देते अपना नाम अपना फ्रेम सब कुस्ट ध्रता के मंत्रoo किने अंटर नहीं रहतें। बहुत छोटा खिए बहुत चोटा सिती उसे भगवान जैसा जीव दिखता है। अंतर नहीं रहते! उससे भगवान peas diffband और जो मुक्त हुआ जीव है एक ही रूप में रहता है तो इस पुड़कार सारी नाम की महें तो नित्यम भागवत सेवया क्या नित्यम रोज पढ़ना चाहिए लेकिन जब घर में ही नहीं है तो पढ़ेंगे किसको पढ़ेंगे अब कुछ नहीं मिल रहा है भागवत न मोबाइल लाओ चलो वाटसअप भोलो चलो वाटसअप हो गया फेस्बुक पे चलो अब वह भी हो गया आप किसी को पॉन करो कि क्या है भाई कि भागवत से भिया होएंगे इसका सद उप्योग करिए इसमें बहुत सारे श्लोग बढ़े हुए जो रोज पढ़ सकते ना भागवत की जाुरत है ना घीता की जाुरत है इसको भाग इसमें पढ़ को सकते किने कि या लिखा और बना सकते किने और हजारो लाध को लोगने पनाया हुआ है तुप आग डहाँ व् another Channel ability कि इसमें 20 जाँधा जाए किते पां पढ़ती यह थी last ametz tri RHTI हुआ अ part 2 जाए ढुद नि यह फोन отмет стब्समीन हो्ति कि जब है प्रसन एक प्रस्स करें न्यूनिन गळी और इसे उनल करूंनOK वह लोग अगिलने वाले नित्य भागवत का पात करना और क्या कह रहे दूसरा की गव सेवा करना क्या करना गव सेवा करना और तीसरा क्या कह रहे तुलसी का सेवा करना और चौथा बोलिए याद है किसी को चौथा क्या कह रहे तुलसी सेवा नित्यम भागवत का पाठ और चौथा बोलिए बगवान का चिंतन करना यह कहरें यह बगवान का चिंतन करना यह यह जितने भी प्रकार के यह उससे भगवान प्राप्ति होना संबब है बगवान को प्राप्त करने के लिए सिर्फ भक्ती करने पड़ेगी शिर्फ भक्ती बगवान कहिते कई बार गीता में मुझे भक्ती द्वारा ही जाना जा सकता है प्राप्त किया जा सकता है दूसरा कोई उपाय भी नहीं और यह एक बाए है कि भगवान को सर्वप्त ही प्रावत कर सकते ना ज्ञानी प्रावत कर सकते योग कर सकते अधानी हरा साथ कर से अच्छाई की स्रीमार भागवतम रखे और जो पढ़िये उसका कहरे चिंतन करिए जो सुनिये उसका चिंतन करिए कि आज बहुत उचा सुना एक बात क्या बात सुना उचा कि उचा बात सुना कि हरी नाम महिमा ग्रांट में लिखा हुआ है कि चैतन महाप्रभू ने मुसल्म अब बात सुना जो यवन पूल में जन्म हो आता और उनको गले भी लगाया आलिंगन कि तो उसको आलिंगन करे भगवान इतना नहीं नहीं जब उनका शरीवान ने उनको गोद में लेके उनका दास अंसार किया कि हरी दास थाकूर एक ऐसे महानुभाब हुए इसे महात्मा जीनका भगवान अपने हात में ले जाटें सामने और किलो मेटर सब्सक्राइब वह नगाएगे जिसको श्वटर केंते हैं वहाँ पे जिसकी भी अंतेस्टी होती है दासंस्कार होता है वो स्वर्ग जाता है कहां जाता है शिदा स्वर्ग जाता है उसका नामी है स्वर्ग द्वार चैतन्य महाप्रभु ने वहाँ अपने हाथ में ले अपने अन्वाईयों परिकरों के साथ सबी जितने भी जगनात पूरी में उनको मानने वाले लोग थे प्राया उन दिनों सबी मानते थे जगनात चैतन्य महाप्रभु को और अपने हाथ से दास अंसकार किया उनका, ऐसे परम्भाके मुझे बताइए ना इतियास में, जो निम्न खूल में जन्मा है, उसका बताइए तो कोई ऐसे बड़े वइश्नव हो गए, जिनको भगवान ने, एक ऐसे वइश्नव हो गए, जिनको धर्शन दिया भगवान ने बिस्म पितामा जब वानसाया में पड़े थे तो धर्शन दिया था, लेकिन उनको गोध में उठा के अपने हाथ से दासंस्कार नहीं किया ये हरी नाम के कारण होता है, किस के कारण ये भूलियेगा मत, इसका कारण फल क्या है? हरी नाम का फल है कि भगवान गोध में उठाते अपने बक्तों को भगवान दासंसकार करके अपने दाम में ले जाते उनको ये हरी नाम महिमा है हरी नाम की महिमा है तो इसलिए कहरें कि नित्यम भागवत सेवया जब नित्यम भागवत की सेवा करेंगे रोज हरी नाम बोलेंगे, हरी नाम बोलना भी क्रिष्ण के रतनों के भंदार में पूरे हरी नाम महिमा का सार कह रहा हूं कृष्ण के रतनों कें बंदार में जो सर्वस्रेश्ट रतन है मेरे अर्जुन चक्कराँ रहने पूर इतना काफी है महगवान कहे रहे मेरे रतनों के भंडार में जो सर्व स्रेस रतन है वो क्या है हरे क्रिश्ण महा मंत्र है क्यों कहे रहे महगवान कहे रहे समझे यह ऐसे रतनों का स्रेस रतन महा रतन महा मंत्र हरे क्रिश्ण महा मंत्र हम लोग के जह पे नहीं आते है मूँ पे नहीं आता है माला नहीं होता है हम लोग से अधम कौन हो सकता हम लोग तो बस लोगों को धोका दे रहे और उससे जागा खुद को धोका दे रहे और सीना ठोक के और मूच को ऐसा टाइट करके कई लोग तो इतना इतना बड़ा मूच बनाते बोलते हम तो ठाकूर है है क्या है चांस को दो खुछ है कि पक्राइगे तो पर देज़ेंगे तरुछ पर नहीं रखा नहीं नहीं लेकितना भी उनका कुछ भी है चलता नहीं सब निकल जाता है तो यह सब चलता नहीं, सब सिर्फ जूट अपने आपको बोलना, दुनिया को दिखाना, अपने आपको अधम, पतन की ओर ले जाना, अधमों को गज्दी में ले जाना, यहीं चलता ही, इगो के कारण, अहेंकार और अध्यान के कारण बने कुछ नहीं, है, जीरो बटा जीरो लेकिन अग्यान के कारण, एहंकार के कारण बस बने हुए है, बने रहो भाई किसको पढ़िए, भगवान तो उसको उठाएंगे जो 22 घंटे हरी नाम करता है, ग्रंथ में लिखा है, लोग सर पे लेके घुम रहे हैं, यहां से महिमा गाई जा रही है, जिसको संसे है, हरी ना का यहां हमें, शिद्वकूल क्या नाम है, शिद्वकूल, उस समर्दी मंंधिर का राम रहा है, लोग जगष पास이지, सीदा न्य कही महिमा है, वहां statewide हरी क्इसा के लेका है, अच्छोर। को यहां सब्लते हैं, और तब आप तब को बताऊं एक वकूल का पेर होता है देखा है उसका फूल इतना शुद्ध होता है इतना सुगंदित मिटा होता है यहां तो है नहीं कि इदर वकूल का पेर को जानता भी नहीं है वहां वहां पेर वकूल का पेर भी है वह पूल में एसे चक्र जैसे पूल होते हैं छोटे-छोटे-छोटे-छोटे बिकूल और वाइट कलर का वाटर कलर वाटर कलर वाटर कलर और अपने आप सुभे चार बजे की हजे नीचे पर गड़ जाता है उठाना ही पड़ता है चुक्कि फेर भी छोटे-छोटे होते ऐसे ही लाइंगे पूरा गड़े जाता है तो लोग जाते ना चूल के फैलियों में बढ़के बतु बुनते रहे थे बहती कूल है बहती दिप्ड़ पहुद्रा आगे बदानादे आमों को लेका कच्छा है क्योंको तो तो शुच्टी कलर बहुत अजयर अलाक ताहरा चाहिता है तो इस प्रकार के वकूल के हार भगवान को दे जाते कभी आप जगणनात्पूरी जाएंगे मायापूर में तो अनेक लोग वकूल का हार लेके आते और दुकानों में भी रहते तो इस प्रकार से सिद्ध वकूल में हरिदास्थागूर का दर्शन लिजिए करपा प्राप्त करिए प्रात्ना करिए आप करेंगे तो मेरा हरी नाम बाइस घंटे तो नहीं दो दो मिला के बाइस होता है ना कि दो दो मिला के चार होता है चार करने के लिए भीच में प्लस करना पड़ेगा दो दो एक साथ लिखेंगे तो क्या होगा तो एक दो निकाल दो दो गणते तो कराओ क्यों से अगर बाइस घंटे में समझता हो आपके ओपर दुनियादारी है जवाब दारी है बहुत पूछ है आप यह कहेंगे बाइस घ बूल जाओ भगवत दाम ना प्राप्त करू लेकिन हम घर संसार तो चलाओ जिम्मेदारी है तो दो घंटे तो करो भईया बीच घंटे करो दुनियादारी अगर बीच घंटे में पेट नहीं भरता है तो समुन्दर बहुत बढ़ा है जाओ और डूब जाओ उसमें क्या है अगर बीच घंटा भी मेहनत करके पेट नहीं भरता है या दुनिया नहीं जीद पाते हो तो समुन्दर बहुत बढ़ा है जाओ और सीधा डूबो जीना बेखा रहे धर्ति का बोच क्यूं बढ़ा रहे पाप क्यूं बढ़ा रहे क्यूंकि पाप ही करेंगे ना ज्यादा क कमा के जदा कमा के कौन धर्मातमा कौन है दाणवीर करने या कमाने वाले है कोई दान भी दिनों ने बहुत कम आया हुआ कि नहीं स्वर्ण तो इस निर्ट के भागवाद सेवाल भी आरोज नाम जब करो नीता भागवाद रामाईन मा भारत का स्लोप पड़ो और गागवाद करो उसका चिंतान करो चाहितान करो पागवान को देखना भी यह वह देखना भी आगवाद का पाट है बगवाद को निहारते रहों खोल बगवाद को सिर्फ देखो चॉविस घंड़ा देखने वाले कोई है किया बोले बगवाद एक ऐसा दीन बनाओ है ना फातर अज़न जेते सिस्टर डे मेंक्सिभ देते पड़ाना टे एक आइसा टेबनाओ नजाना टे जगनानाथ नहारना हुआ यहां बैटो ध्यार देगे रहो हम लों बना नहीं कि लिए कि लिए कि इतने लोगत sonra 24 गंटे के लिए आपने कि वहिए हम लोग ऐसा कोई आज असे थेओं हम लोग ऐसे बढ़ेंगे तो नहीं मुश्किल होता यह लोगों के लिए क्या होसी होता हैं तो कहरें कि नित्या MARY भागवस सेविया और चंतन करो चंतन जो कुछ सुना आए देखा उसका चंतन करो हुए कि चंतन करो हम लोग तक शौबइस घंटा क्या करो हम लोग को भगवान ने थोड़ी वागवान को नहीं सघा रहें कि अधना धन है ना उतना समय दे पातें कि तो अभी तक हम लोगों ने थोड़ी सी अपने आपको लगा है थोड़ी सी प्रपा हो यह भगवान की जहां पर हम लोग थोड़ा सोचतें अभी कैसे आज मतरजी रंगोली बनाते बफ लोग फूल कॉन कॉन सॉ लाना है वह क्या बनेगा ड्रेस क्या पहनेगे को कॉन आर्थि करने वाले है कुछ के इसा छ waters दंच चलिए साथ दीन चले तो कितना उचा शितिति होगे नहीं तो इसके लिए बगवान प्रात्ना करना चाहिए इसके लिए मनवरत करना चाहिए मनो कामना मां ने चैंच बनाओ आपको आम मनुरत करूघ को को तर उन फुल मनोरत करूँघ है तर उन प्रैपकर से हो इधे हो कि हम combined कर दो कर दो कर दो कर दो कि अधिक रहेता है और अधिसे आते अका रहे जे भाई लेट हो जाए अपराबुजी मीटीक बहुत लबाद चल गए करो अधिक प्रकार के तुम सब को करता है अधिक प्रकार को अधिक रहे जाए तो एक लिए अगने अलब को साथ से दस हाधम के साथ है लेकिन हम जब बिकनाच चाहिए तो कोई भी खरीज सकता है ऑफिस वाले खरीज सकते हैं और वाले बेज़ सकते हैं कोई भी कुछ भी खरीज बेज सकते हैं इसलिए इधर लेट हो जाता है उदर काम निकल जाता है उदर धंदा चालू रहता है यह सब होते रहे और सामने फिर संसार दिखता है पूरा खतम हो जाएगा जीतने वाले ने क्या किया भाईया जिसने इंदर ने सव याग कर लिया राक्सुजी इन बनगे उसका दश्चा सूर बंगे सूर बंगे कितनी बार और नाली के कीरे बन गए यह कथा क्या है यह इतनी हैं से और यह सद्तने यह परम्सत्स तो कितना भी जीत लीजिए मुस्किल है लेकिन कहे रहें कि जब Mira ऑद था महीं नित्या ना मद रभव जबगा और नित्य चंटन करेगा तो कहा ज जाएगा भगवान के फ्रेम को प्राप्त करेगा चला जाएगा वैकुंड चला जाएगा बोलोग जा सकता है तो जो कुछ भी आप सुनते हैं जब करते उसका चिंतन करिए क्या करिए चिंतन करिए मनन करिए स्मरन करिए हमेशा उसमें रमन करिए क्या करिए सिर्फ चिंतन के आगे उसी का मनन करते रहिए स्मरन करते रहिए उसी का क्या करिए रमन उसी में रमते रहिए फिर जहां भी है रसोई में ऑफिस में बेडरूम में जहां भी है बात्रूम में टॉलेट सब्सक्राइब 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 अग्वान को सब्सक्राइब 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 अग्वान तो में कैसा पहन लो एक तो मुझे प्राइब तो भगवान को अगर कोई चीज सब्सक्री है तो वह है गव माता कौन गव माता और इसलिए भगवान हमेशा गाय को सेवा करते रहे क्या करते रहे और गव की महिवा तो आप लोग बार बार गव कर्था में भी सुना होगा कि कुरे इतने भी तेपिस स्पटाज के देविद्य दे होता है इस गव माता में निलास होता है जो कि उसलिए हँए जा रहा है कई लोग कंफ estrald हो जाएंगे भगवान की सेवा कहा और गव की सेवा कहा हरे गव में भगवान भी lot आप लोग कोई गौव का गौव जो डाय का फोटो आता ना जिसमें 33 प्रकार के देवी देवता का स्थान है उसमें दिखिए भगवान भी खड़े उसमें लक्षमी जी भी खड़ी है उसमें और सभी देवताओं का स्थान है पलाना डिंगाना सब लेकिन नहीं है उसमें इसमें नीजाओं को दो सबस्क्रा को दो कि दो सब्सक्राइब आपके दिखिए जोने जीजाओं सब्सक्राइब जसके अरत का tree का सब ससया है निरा गामतार्पटलोवान। अलित बताइब खुकुकु Council सब्सक्राइब आज्टिटाइब रगलावां होड़े ट्रिम्तrakला कर दिदा डाल तो करने जिस आगते हैं, वहां देवताप प्हार भी यहां कोई नेछे प्हार है भात? कि अलावत कोई ने चेटता है घरों में जाते हैं कि देवता उस्सी जविन पे रखें जहां यहां गोबर से लिपाएं जहां को मुत्र जिर्टा होगा इसलिए रहते तो है फाइबर मौल में डुपलेंट में पूरा कोठी राखोले मेरा कोठी है लेकि मालों पड़ता है रात को नीन नहीं आ रहा है वो भूठ रहा है क्या बख्राफ है कोठी में भूठ आता है बूठ आता है बाएं व्योंकि वहां कोई कोई काम नहीं है बख्राइबर में दिखाए बूठ आता है बख्राइबर में ले जाते बख्राइबर लग जाती थी बख्राइबर में नहीं लाती थी भगवान को किसमें नहीं लाती थी गोमुत्र और गंगा जल में समझें और गोवर से पूरा शरीर को मलमल के उसका सब अपना जो भी उनके मन में बच्चा है छोटा इतने साल के बाद आए पिर दुसरे जमना जीके जल से हम लोग तो गंगा जमना में नहाते ना और नाती वोटर अंग्रेशई बोलना सुरू कर देते आज कल के फैसन वाले लड़के लोग यंग जेनरेशन गंगा जमना में नहीं नहाते गंदाफानीे मल मुत्र जेते हैं उनको मालूम नहीं जिसमें तुम नहार तो न वो उसको तेखा भी नहीं पसंद नहीं जब जाके देखिए उसे कितना कच्रा जोड़ी कलता है गटर से भी खतरनाक नहीं कलता है उस प्लांट को देखिए जाके और जो पानी फिरे रहा हो तो देखिए पानी पीएगे प्लीज है वन ग्लास देखो तो जाके वहां की स्तिति क्या है पवई चले जाओ थोड़े दूर पे पवई लेख चले जाए मनसा तंसा में मत जाए नस्दीक में पवई लेख है जाके तो देखिए कौन सा चीज नहीं है वहां पे अगर देवताओं का वास चाते है भगवान का प्रेम और आनन चाते है तो और किसी भी प्रकार क्या मलिनिता है घर में तो गोमुत्र और गंगाजल चीटा करिए कम से कम एक कोने में करो अगर पूरे घर में नहीं करना है कोई एक कोना उसका प्रभावर रहेगा और रोज छिटना चाहिए गंगाजल रोज संक बजाना चाहिए रोज भगवान को फूल हार दो टाइम आरती और बत्ती धूप इत्यादिक गंटी बजाना चाहिए ऐसे घर में भगवान और देवताओं का बास होता है जहां आप माचने मदरा पिएंगे पर करेंगे अनेक प्रकार की बाप करेंगे और भूलें घर में सांती आ जाए टेंशन चल जाए हमारा मन पूलगूल पूल औहिंडरेंगे पूलर पूल पूलरहरेंगे कि अक Loc की सफेवा करो सबत्या है अगर घर में नहीं रख सकते हैं, हम लोग पर्ण भागवान ऐसे घर में पैदा हुए, भगवान के करपाद के, जहां हमेश्या गाए रहे हैं, एक नहीं दो दो, और अभी भी एक गाए हैं, और मैं सच कहता हूं, मैं घर जब जाता हूं, जब ही साल दो साल में, मैं गौशा स्मूथ जब होता है, इतना ममन एकार आनन्दे रहेता है, जो मैं रुबब नहीं करना हो अगर, जब तो जब भी भी जाता हूं, तो मैं वाहां बैट के लगशा ना पसंद करना हूं, और मैं एरा सवाप हैं, तक मैं गोबर हुटा रहा हूं, आईयों को बुलता हूं, मैं वाई, उघाना में अधेर, जात आएर रहूं अगर pia kats, समा मर बख संद करना, मैं जो मैं यंदर जाएह, जे तो इस पराकार से अगर गहर में नहीं है, तो को Lazada जाटरणा जाए है, वाहन जाए है, जाने खुण, जाए ह clarity, चारौ माई जाए〜 तो इस प्रक्तार से हमें अपना बुद्धी इस प्रक्तार से चलाते रहना चाहिए अनिक उर्जलूल जो बना कारण है और मलिंता का कारण है और लास्ट में कह रहे है कि तुलसी जी की सेवा क्या कह रहे है तुलसी सेवा मैं निर्जला के दिन कह रहा था कि जो कोई भी माता है रोज चार परिकर्मा करेगी और सुबे शाम तुलसी जी को दीब दान करेगी दीब दिखाएगी वो हमेशा है हमेशा तो आप se i'tnay लोग करते और शुभे शाम दीवडान करते मुझे नहीं मालूम लेकिन जो दशा का उसके सकते किने चुने लोग इसे काम करते वह सारे लोगों के घर में तुलसी नहीं रहती है और बहाना बननाते है जभी भी लगाते तुलसी जी या तो सट जाता है या मर जाता है तो बहुत अच्छी बात है हज़िकात बार बोला जाता है कि अच्छार बार लगते रहे हैं कि अच्छार बार लगते रहे हैं कि अच्छार के घर में दूप नहीं आता है अगर बोविन ने मंदिर में आपे लिए यहां तो दस्तों ना बगवार ने पास मारा कि पास ऐसे तो आप प्रेतन करेंगे आपको लगे लागे कि हमें बगवार प्रेम और नम पूचाने वाला यह कार है आप जरूर करेंगे और आपको अगर विश्य नहीं है किसों ने ते बोल के चूत जाएंगे Also जूट सकते इसमें कोई बड़ी बात न ही लेकिन हजारों लोगों ने देखा है भगवार अधरा में देखा है वागवान का अ प्रेम देखा में देखा है हमें हमें के अ इसे लग रहा है भगवान की दोस्ती है नर्सिंग मेटा की दोती ऐसी थी जो एक भी जगा बिना सिलाई वाली नहीं थी जेर ツारा थे से नर्सिंग मेतां की दोती जगान Mission मेता अमेशा बगवान का बजन गाते रह ते राकेदार जबहर के घालेते थे अजन शून से लिए गना आजाते खनार एक सुणने के लिया जाते और जो चाहिए भगवान देखे जाते हैं, तो इस प्रकार से जब हमारा विश्वास रहेगा, जब हम सरनागत रहेगे, जब हम सरल रहेगे, जब हम पूरे निस्ठा के साथ अपने आपको भगवान को बेज देगे, उनके हो जाएगे, तब भगवान आपके भी हो जाएगे, त अब ऐसे किया आजाओ तो भगवान आजाओ क्या भगवान तो आए हुए थे तमाशा देख रहे थे दुनिया को हमारे जैसे बुद्धों को बताने के लिए तुम किसको भी बुलालो पूझ लो अवा नियाग कर लो मेरा नम लोगे मैं आजिरू तो तुलसी महरानी सवभागे प्रदान करती है जो कोई भी तुलसी का सेवा करता है में जो कोई भी पूरुशिस्त्री का बैध नहीं बता रहा हूं जो कोई भी तुलसी का सेवा नितिक करता है सुबे शाम दीपदान और जल दान करता है दिखाना एक ब्ठी दिखाना ए एक रूई का सिंगल ब्ठी और जल्ड ढालना है थोड़ा सा एक चमज ढाल सकते अज्मक के जन्रणी से डाल सकते कि लोटे में दाल सकते इतना भी ढालना है डालिये आपकी स्तिती है और आज सिर्फ आर्ती उतारने से यम्राज को नहीं ले जाते हैं यम्लोग पूरी में नहीं ले जाते हैं यम्लोग फूर्ट जाता है तो आप लोग को यम्लोग फूर्ट जाता है तो आप लोग को यम्लोग फूर्ट पूर्ट जाते हैं तो आपके साथ हम भी चलें अइसा को चाहिए सामने समुद्र बराया बगवान ने पानी पीलो और चले जाओ भैकुंड जाओ है ना सीर के उबर तक पानी पीओ और सीधा भैकुंड जाओ अरे इतना नहीं कर सकते मूँ से बोलना कान से सुनना नरादम माला नहीं जपेंगे इतना असान नहीं जख्या करेंगे ना सुईयक होगा कभी नहीं होगा अब उससे के भगवान मिलेगे तबरे इतना अमगा दिश्कों कि लोग तो इसले करेंगे तुल्सी से बज़कर होनी चाहिए हागा अरगर नहीं हागर जीवा तुल्सी साथ ये निया पाना चाहिए तुल्सी जी भगवान का बक्ति मिलेगा वगवान का प्रेम मिलेगा क्योंकि तुल्सी जी भगवान की सहिचरी है कि या है प्रियतमा है भगवान की अरगर नहीं है भगवान के साथ बीबा हुआ है भगवान को पति से प्रिये है वो कहती है भगवान को अपने पति को कि भगवान इसमें करपा करो यह हमारा सेवा करता है यह आपका नाम जब करो दया करो तरुना करो बगवारन तुरन करना करते हैं तुलसी सेहा कैसे मलू है यहां से अगर गाव गाना है बस में यहां ट्रेंग कि तुना गंड़े पाल लिए हमारा काव तीज़ा पटना जुजना मस्तान है असलिक आप तो वाइकून टैम होहां से यहां गिर गए हव अगर गोलोग है यहां अच में मजाक ने उसको समझता ने गोलोग कि दर रहे तो और एक आदमी मिलता है प्रचार करने के लिए इसलिए मैं इसा बोलता हूं हम तो ढूंद प्रचिकार किसको करें अंदर जो है वहां अभी निकलेगा तो हम कहते हैं हम गोलोग से आये तो अगर दाम से गिरे हुए क्यों नहीं है और हम गोपाल के अश्लिए माता पूंद पूंद अगर अगर नहीं है मा बाबा बोलता हो मज जा या मज जा मज जा इन्ध कोरेगी बहुत दत्के पड़ेंगे नहीं नहीं मैं हम आपकोकर जब करो हैं थे स्था पर थे तो पर नहीं है श्राव है कि अधय करना फिर तब नहीं है और अभी नहीं सुद्रेंगे तो और नीचे गिरेंगे जान नरक है वहाँ चले जाएगे यह तो सुदरने के लिए बड़े भाग के मानुस्तन पावा बड़े भाग की सेप्राप्ट हो गया अब भजन कर लो गउस सेवा कर लो अब भागवत का पाट कर लो एक नहीं तो और अधा नहीं तो चौतफाय कर लो और अब तुलसी सेवा कर लो छिंतन मनंन करो भगवार occup से दाम कर लो हो इतना ना ढान दी जा कर दिया कि तो तुलसी सेवा हर कोई सुबे- सुबे असनान के बाद पहले तोल्सी जी को जल डालना चाहिए प्रणना मंतर बोलके प्रिश्यक्त रजात रना चाहिए और प्रिश्यक्त मंतर राए छोगी घाले जानी का नी चापा नी यानी का नी चापापानी प्रणात्यारिकानी चापानी प्रणात्यारिकानी चापानी प्रणात्यारिकानी चापानी प्रणात्यारिकानी चापानी प्रणात्यारिकानी चापानी प्रणात्यारिकानी चापानी प्रणात्यारिकानी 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 प्रणात्या आरे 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 राम आरे रामा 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 तो कभी-कभी यून में ही आदा आता है बाकी नहीं तो इस प्रकार से प्रदक्षिना मंत्र भी बोलना चाहिए और चाहर प्रदक्षिना करें ने कि अब अब इस प्रकार से रोज सेवा करें तो तुल्सी डल देते उसमें कहा देते कुल्सी जी का जो पत्ता है उसको बास्तविक में तुल्सी डल कहते हैं वह देखे भगवान को अर्पित क्या जागा है भगवान यह हमारा बाद बाद में हम मुझ्टी स्क्राइब तो इस प्रकार से बस्ता करें तो इसको में वह प्रकार से में सब्छान से प्रक्षित हाइस ओफिसर और हम काम क्या कर रहे हैं पैसा लेके लोगों के घर में वोम लगा रहे हैं उसी हत्या का साजिस कर रहे हैं कर रहे कि नहीं हमगे लोगों ने चून के भेजा हैं जाओ आप हमारे देश को चलाओ आप हमारी रक्षा करो हम क्या कर रहे हैं हम देश के साथ विज तो जागते रहें क्या करें तुलसी जी कि सेवा करें रोज तुलसी जागते आपको क्लीन करेंगे जो पवित्र होंगे और यह पंठी पहेंते हैं ना हम लोग यह कंठी पहेंते हैं बहुत सटा हुआ रहता है कई बार लोगों को ऐसा लगता है आसी लगा के घुमराबे मरने वाला है क्या हुआ लोग सोचते क्या हुआ रसी लगाया तो ठूट गया क्या तो ठूट गया क्या गले में इतना ठाइट कुछ पानी पानी अंदर जाता है कि नहीं जाता है वह अब आगे को पता क्या है तो अनको मालूम नहीं है या हर नेवाले में हर और में तुल्स नहीं है तो जब टाइट वाले हैं उतरता ना अंदर या सीदे पेट में अनुमान जी की तरह फार्जी डाल देते हैं अच्टों नहीं करें ना यह पॉन डालता रहेगा 25 बार चलो फरो और अंदर पूरा डाल तो यहां से उतरता है इसको कंठी कहते हैं कंठ में टाच होके जब उतरता है ना हर निवाले में हर फोर में तुल्स नहीं होता है उसमें सपर्स होता है और हम लोग प्रशाद अगा इस माइव माइदि कितना इन जो कंठी पहन के असनान करते न रोच जिनके गले में कंठी में सटा हुआ और असनान करते जो यहां से ज़ल नीचे आता है जितने भी प्रकार के तिर्थे पवित्र नदी तालाव जो कुछ भी यह सरोबर अनिप्रकार के जो यहां जल रहते हैं कुण इत्यादी, खुए तालाब, सब का आपको अस्नानी का फल मिलता है यह प्रकार के जलासे हैं पवित्र, नदिया इत्यादी, तीर्थराज परियाग, कंगा शागर, हरी दुआर, हरी की पड़ी जिनने बड़े बड़े तिरते असनान के सब का फल कंठी पहन के असनान करने से प्राप्त हो जाता है अगर गिनाते रहूंगा तो आज पुरा रात भर भर भी कम हो जाएगे कि अतने तुल्सी पहनने के महिमा है वे जब लोग के अच्छा रुपे में मिलने वाली तुल्सी मला कंठ में दारन से करते क्या दारन करते बड़े 5,000 थोड़ा वाजना पहले घाएगे बचंचा सजार तोला मिल्बबबबबबबबबबबबबबबबबर आपको यग शर्णी राज फॉला जासफेगादेगे इन ने इन अलए आपको को रोगदा जाली इन नापामलने जाली आई शकत बुददाल्डा ने लिए तो पाच्वारन सोना है, पहाँ पहे, इससे चादा सोना पहेना, आप सब लेके फुने जाएता है, तो प्राण्टी पहे असली है, आप शर्रे भगवाम ले जाएता है, अलाके दाम ले जाएता है, यह ने कहीं पहेनी थी, पहेनी थी, आप शर्रे जाएता है, आप शर्रे जाएता है, इससे चादा सोना है, पहेनी थी, कि इधर गई इधर मिली नहीं आज चल यह जो दूपट्टा था चोपूज भी था उप इड्रेस का छोटा का एक बलू बगवान के सीने में चपता हो और बगवान में सम्माई थो गए बगवान ने उनको अप्रपना प्रपनिया तंधी पहेंड का मत यह मैंने नहीं सुना क अधिक पास इतना सुना था अधिक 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 प्रपना चाहेंगे या फिर प्रलाद धुरुप बनना चाहेंगे मीरा भाई बनना चाहेंगे नर्सिंग मेता बनना चाहेंगे क्या बनना चाहेंगे कंठी धारी बनना चाहेंगे या स्वर्न धारी बनना चाहेंगे क्या बनना चाहेंगे कि अपने नहीं रोज नाम जपेंगे या नहीं जपेंगे सब लोग सब लोग आपकी आजादी है हमें तो सिर्फ इतना कहा गया है कि जारे देखो तारे को क्रिश्न उप्देश आप उप्देश करते रहो बगुवान नहीं आगादी है बगुवान के आगया का मालन दासन पुस्वापरा में यांद चल रहे हैं पहुपाद जी कैसे प्रानिक बश्चिश्न आप और हुझान के क्रपस से प्रचनों में प्रचना करते हैं अजिया प्रुशक्रिक आप सब प्रचन ने व्रेदर धर्चन की चारों जो है बगुवान से प्रेम करने का उसको अपनाई के निद्धा भागवत्स से विया नित्धार भागवत्स का से पर जिया है इन्तर नहीं पर द्रियों सिका और दिव्द्रे विद्रिये और दुसिस से बातर हैं इसलिए हम दोंक सबसे बड़ा आरंद है परिस्क्रालावा सब कुछ समय वहीं मेहना से और नरट की प्राब्ती या निमने लोगों की प्राब्त होगी अगर कोई प्रास ने आज के विशय में आज के जो कता है आज का जो चर्चा है इसके विशय में कोई हमने गलत कहीं होगी और कोई बात आगो पूछना है जिए प्रास के दियर और पर सब्सक्राब्त होगा तो अब पूछ साथे आज हम में प्रास के बाद कोई प्रस ने तो पूछिए नहीं तो सभी लोगों के लिए साथे और इस एनाउस्मेंट के बाद कोई प्रस ने नहीं सुनाए पड़ा मातन जी का प्रस ने के तिलक के बारे में थोड़ा सा बताई है बहुत सारे लोग कहते हैं लोग दिखाने के लिए तिलक लगाते कि बड़ अने भुआंग जी कि ला ठाए धुआ एधा कि अ वह थकल सले है मीम दिखान नकोई खाने के लोगा लोगार एधाने कि कि इन अनाए भड़ा कि लूखेना प्रिश्टा बहुत अच्छा नहीं कि लगर इसकी माहिमा क्या है वह सारे लोग कैसे समझते और कैसे दिखावे की क्या दो ज़ते हैं वह सारे लोग संसार में